Hello everyone, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में 10 August को यानी कि आज होने वाले Weekly Test के लिए Class 10 के छात्रों के लिए Science के वीवीआई ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव question को डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला question को देखिए, F E two O three plus A L, A L two O three plus two F E यानी कि ferric oxide plus aluminium, A L two O three यानी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्लस आयरन। ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया? तो यह एक विस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम जो है आयरन को विस्थापित किया है, यानी कि विस्थापन अभिक्रिया किसे कहा जाता है? वह अभिक्रिया जिसमें अधिक अभिक्रियाशील धातु कम क्रियाशील धातु को उसके यौगिक में से विस्थापित कर दे। देखिए एल्यूमिनियम जो है, एल्यूमिनियम जो है वो आयरन को विस्थापित किया है, यानी कि एल्यूमिनियम जो है आयरन से अधिक अभिक्रियाशील है। ठीक है, तो ये एक विस्थापन अभिक्रिया है। इसका राइट आंसर होगा विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट question को देखिए, question नंबर 2, लोहा चूर्ण यानी कि एफ ई प्लस तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि एच सी एल, लोहा चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? ना क्या होता है ना लोहा चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर क्या होता है ना F E C L two यानी कि iron chloride plus H two hydrogen gas प्राप्त होता है, यानी कि iron chloride plus H two यानी कि हाइड्रोजन गैस प्राप्त होता है। यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है। ठीक है, लोहा चूर्ण यानी कि एफ ई, ठीक है, और तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि एच सी एल, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो क्या होता है F E C L two होता है, यानी कि आयरन क्लोराइड उसके साथ हाइड्रोजन गैस प्राप्त होता है। ठीक है, नेक्स्ट question को देखिए, question नंबर 3 को, नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? देखिए लेड ऑक्साइड प्लस सी यानी कि कार्बन, पी बी यानी कि लेड प्लस सी ओ टू, सीसा अपचयित हो रहा है। देखिए हमें पूछा है कौन सा कथन असत्य है, असत्य, ठीक है, यानी कि फॉल्स है। तो सीसा अपचयित हो रहा है एक गलत है, ठीक है, एक गलत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो पी बी ओ है यानी कि लेड ऑक्साइड जो है वो अपचयित हो रहा है, यानी कि ऑप्शन 4 सही है और ऑप्शन ए जो है ये गलत है। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है, उपचयित अर्थात ऑक्सीजन का जुड़ना, देखिए सी के साथ सी के साथ सी ओ टू हुआ है, यानी कि जो कार्बन है वो उपचयित हो रहा है, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है ये सही है, ऑप्शन टू गलत है। यानी कि हमें question पूछा है कि कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन असत्य है ना, ऑप्शन वन और टू ये असत्य है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन वन और टू होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट question को देखते हैं। question नंबर फोर को देखिए, B A C L two यानी कि barium chloride plus N A two S O four यानी कि sodium sulphate B A S O four हो गया, यानी कि बेरियम सल्फेट हो गया plus N A C L sodium chloride किस प्रकार की अभिक्रिया है? ध्यान से देखिएगा, B A C L two था, B A S O four हो गया और N A two S O four था यानी कि सोडियम सल्फेट था, सोडियम क्लोराइड हो गया, यानी कि आयनों का आदान प्रदान हुआ है, यानी कि आयनों का आदान प्रदान हुआ है, यानी कि द्विविस्थापन अभिक्रिया होगा। ठीक है, द्विविस्थापन अभिक्रिया होगा। देखिए ऐसी अभिक्रिया जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान हो, ध्यान से देखिएगा, B A C L two था, यहाँ पर B A S O four हो गया, यानी कि B A S O four हो गया और C L two, C L two N A हो गया, यानी कि सोडियम क्लोराइड हो गया, यानी कि द्विविस्थापन आयनों का आदान प्रदान हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट question को देखिए, question नंबर फाइव को। अभिक्रिया calcium oxide plus H two O यानी कि जल, C A O H whole twice यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहा जाता है? यानी कि बुझा हुआ चूना कहा जाता है। ठीक है, बुझा हुआ चूना कहा जाता है और सी ए ओ को बिना बुझा हुआ चूना कहा जाता है। तो किस प्रकार की अभिक्रिया है? ये एक संयोजन अभिक्रिया है, संयोजन अभिक्रिया है, क्योंकि संयोजन अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद उत्पन्न करते हैं। तो calcium oxide plus H two O दो अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहा जाता है? चूना पत्थर कहा जाता है, यानी कि बुझा हुआ चूना कहा जाता है। सफ़ेदी करने में, दीवारों पर सफ़ेदी करने में इसका उपयोग किया जाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का। तो यह एक संयोजन अभिक्रिया है। नेक्स्ट question को देखिए, question नंबर सिक्स को। समीकरण कैल्शियम कार्बोनेट सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड प्लस सी ओ टू किस प्रकार की अभिक्रिया है? ना, यह एक, यह एक वियोजन अभिक्रिया है, यानी कि यह एक वियोजन अभिक्रिया है। वियोजन अभिक्रिया यानी कि वह अभिक्रिया, जिसमें एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पादों का निर्माण करता है। ध्यान से देखिएगा, ये एक एकल उत्पाद है, ठीक है, एकल उत्पाद है, तो एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे छोटे उत्पादों का निर्माण करता है। कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड उत्पाद बना है, यानी कि यह एक क्या है, वियोजन अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभिक्रिया एफ ई यानी कि iron plus copper sulphate, F E S O four, iron sulphate plus C U किस प्रकार की अभिक्रिया है? ध्यान से देखिएगा सेवन को, यह एक विस्थापन अभिक्रिया है, यह एक विस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि जो एफ ई यानी कि आयरन है कॉपर को विस्थापित किया है। देखिए एफ ई यहाँ पर देखिए F E S O four हो गया, कॉपर सल्फेट था, बट क्या बना है ना, आयरन सल्फेट बना है, क्योंकि जो एफ ई है, एफ ई जो है आयरन जो है कॉपर से अधिक अभिक्रियाशील है, ठीक है, यानी कि कॉपर को विस्थापित किया है, यानी कि यह एक विस्थापन अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, two H two plus O two, two H two O किस प्रकार की अभिक्रिया है? ना संयोजन अभिक्रिया है। संयोजन अभिक्रिया यानी कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहा जाता है? देखिए ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए नाइन को, श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? ना देखिए श्वसन के दौरान ऊष्मा उत्पन्न होती है, यानी कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहा जाता है? वह अभिक्रिया जिसमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, यानी कि श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर टेन को, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? संयोजन, वियोजन, ऊष्माक्षेपी या ऊष्मा शोषी? तो राइट आंसर ऊष्माक्षेपी होगा। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहा जाता है? ना वह अभिक्रिया जिसमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? न शरीर में भोजन का पचना एक वियोजन अभिक्रिया है, यानी कि प्रतिस्थापन होगा, ठीक है, वियोजन अभिक्रिया है। शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? वियोजन अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए ट्वेल्व को देखिए, सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड को मिलाने पर किस रंग का अवक्षेप प्राप्त होता है? Sodium sulphate N A two S O four, sodium sulphate और बेरियम क्लोराइड यानी कि B A C L two barium chloride को मिलाने पर किस रंग का अवक्षेप प्राप्त होता है? सफेद रंग का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभिक्रिया जिंक ऑक्साइड प्लस सी यानी कि carbon, zinc plus C O में किसका उपचयन होता है? उपचयन का मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना, ऑक्सीजन का जुड़ना। तो ध्यान से देखिएगा, सी से सी ओ हो गया, सी से सी ओ हो गया, यानी कि कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है, यानी कि इसका राइट आंसर सी होगा, ऑप्शन बी होगा, सी होगा, यानी कि सी से सी ओ हो गया, यानी कि आ, किसका उपचयन होता है ना, कार्बन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभिक्रिया 14 को देखिए, सी यू ओ यानी कि copper oxide plus H two, C U हुआ है और एच टू ओ हुआ, हुआ है, किसका उपचयन होता है? उपचयन यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना, उपचयन यानी कि ऑक्सीजन का जुड़ना। तो ध्यान से देखिएगा, एच टू से एच टू ओ हो गया, यानी कि हाइड्रोजन के साथ क्या हुआ है, उपचयन हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15 को, इनमें कौन सी अभिक्रिया नहीं होगी? अभिक्रिया नहीं होगी। Copper sulphate plus iron, copper sulphate plus zinc, iron sulphate plus zinc, या फिर जिंक सल्फेट प्लस कॉपर। तो ऑप्शन डी होगा right answer, zinc sulphate plus copper. Next question देखिए, निम्न में कौन अपचायक है? अपचायक एच टू एस जो है वो अपचायक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, दीवारों पर सफेदी करने के लिए किसका उपयोग होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, आ, या कैल्शियम सल्फेट का। तो राइट आंसर क्या होगा? C A O H whole twice, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है? लेड नाइट्रेट को P B N O three lead nitrate को गर्म करने पर प्राप्त होता है। एन ओ टू और ओ टू प्राप्त होता है, ठीक है। N O two nitrate oxide और ऑक्सीजन प्राप्त होता है, एन ओ टू और ओ टू, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी रहती है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन या सल्फर डाइऑक्साइड। तो नाइट्रोजन भरी रहती है, ठीक है, नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतिम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखिए, कली चूना यानी कि सी ए ओ पर जब जल डाला जाता है, यानी कि सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, बिना बुझा हुआ चूना पर जब जल डाला जाता है तो क्या प्राप्त होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है, ठीक है। यानी कि यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है क्योंकि ऊष्मा निकलती है, ठीक है, तो यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। चलिए अब हम लॉन्ग क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट देखिए लॉन्ग क्वेश्चन को, वियोजन अभिक्रिया का संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है? इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए। देखिए, संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, जबकि वियोजन अभिक्रिया में एक पदार्थ टूटकर दो या दो से अधिक नए पदार्थों का निर्माण करता है, इसलिए वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत कहा जाता है। देखिए, ये एक संयोजन अभिक्रिया है, यानी कि दो अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण किया है, और वियोजन अभिक्रिया को देखिए, एकल अभिकर्मक टूटकर क्या दो नए पदार्थ का निर्माण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया क्या है? एक उपयोग लिखिए। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में संपन्न होने वाली अभिक्रिया को प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे सिल्वर क्लोराइड, सूर्य का प्रकाश ए जी यानी कि silver plus chloride C L two, ठीक है, क्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, उपयोग क्या है ना, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में होता है। ये सिल्वर क्लोराइड है वो ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में इसका उपयोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, ऊष्माशोषी एवं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के क्या अर्थ है, एक एक उदाहरण दे। ऊष्माशोषी यानी कि ऊष्मा की आवश्यकता होती है और ऊष्माक्षेपी यानी कि ऊष्मा निकलती है। देखिए, ऊष्माशोषी यानी कि वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा का शोषण होता है, यानी कि ऊष्मा की आवश्यकता होती है, उसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे N two plus O two, two N O, ठीक है। और नेक्स्ट देखिए, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया यानी कि वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया के बाद ऊष्मा उत्पन्न होती है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। C plus O two, C O two, ठीक है। और ऊष्मा निकलती है देखिए ninety four point four five kilo calorie. और ऊष्मा शोषी में देखिए ये आवश्यकता होती है forty three point two kilo calorie, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एक्स एवं उस काले रंग के यौगिक का नाम बताएं। देखिए, तत्व एक्स जो है वो कॉपर है और काले रंग का जो यौगिक है वो कॉपर ऑक्साइड है, सी यू ओ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्न पदों का वर्णन करें तथा प्रत्येक का एक एक उदाहरण दे। संक्षारण, विकृत गंधिता। तो संक्षारण क्या है? जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, नमी आदि के संपर्क में आती है तब वह संक्षारित होती है और इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। उदाहरण, लोहे में जंग लगना, चांदी के ऊपर काली परत चढ़ना। संक्षारण के लिए परिस्थितियां, नमी यानी कि जल की उपस्थिति, वायु की उपस्थिति। विकृत गंधिता, वसा एवं तेल से बने खाद्य पदार्थों में उपचयन की क्रिया के कारण अरुचिकर गंध और स्वाद का उत्पन्न होना विकृति गंधिता कहलाता है। उदाहरण, गर्मी के दिनों में सब्जी का जल्दी खट्टा होकर गंध देना। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.